नमस्कार स्वागत आपका न्यूस वर्ल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारूल त्यागी एक नज़र डालेंगे पांच मिनट में 25 खबरों पर पूर्फ केंदिय मंत्री यश्रन सिना को तुरिनमूल कॉंग्रेस का उपाध्यक्ष बनाया गया इसके साथ ही उन्हें पार्टी की नैश्रुक वर्किंग कमेटी का सदच से भी बनाया गया है यश्रन सिना के इस नियुक्ति का आदेश आज से लागू हुगा बस्पा संसापा काश्वीराम की जैनती पर बहुजन समाज पार्टी की मुख्य प्रमुक मायवती ने प्रेस कॉंफरेंस की जोरान उन्होंने केंद्र और राज्य सका पजम का निशाना साधा इसके साथ ही मायवती ने कहा 2022 विधान समझ चुनाव में उनकी पार्टी यू कारोबारी मुकेश अंबानी के घर के पास सेविस पोटक से वरी गाड़ी मिलने के मामले में मुंबई पुले सदिकारी सचिन वाजे को गिरफतार किया गया है बतादेंस को लेकर बीजेपी महराज सका पजम का निशाना साथ रही है पूर्व मुकेमंत्री और समाजवादी पार्टी के राष्टे अध्यक्ष अकलेश यादव पकेस दर्श के जाने का मामला प्तूल पकरता जा रहा है लखनों की सरकों पर आज एक पोस्टर लगा है जिसमें एक तरफ अकलेश की तस्वीर है जबकि दूसरी और मुकेमंत् 14 लोगों की मौत हो गई बड़ी बात ये है कि देश में अब एक्टिव केस की संक्याब बढ़ती जा रही है कोरोना के बाद से दिली की सभी जुला अदालतों और हाई कोर्ट में आज से 104 रूप से मामलों की सुनवाई शुडू की गई सभी बेंच अब मामलों की सुनवाई फिजिकल हीरिंग के माध्यम से वैसे ही करेगी जैसे कोरोना काल से पहले होती थी उत्रखन के मसूरी में एक स्कूल में एक साथ कोरोना पॉसिटिव के 14 नए केस सामने आने से प्रसाशन के पसीने छुट गए मामले को गंबीरता से लेते हुए प्रसाशन ने बारले गंज और गोलबे कॉटेज और इरिया कंटेन्मेंट जोन घुशित कर दिया है महराश्ट के बाद मध्यप्रदेश में कोरोना संकर्मन के मामले बढ़ रहे हैं संकर्मन के प्रसार को रोखने के लिए शिवराश सरकार कई तरह की पावंदिया लगाने पर विचार कर रही है आंदोलन पर बैठे किसानों के कारण दिल्ली में कई मार्क बंद पड़े हैं इसी बीच दिल्ली पुलिस ने यूपी गेट सेथ फ्लाय ओवर की सिंगर लेन दिल्ली से गाज़वा जाने वाली खोल दिया है एनेच नाइन पर दिल्ली से आने वाले लेन खुलने से लोगों को भी रहत मिली मैंमार में तक्ता पलट होने के बाद से ही लगातार बेकाबू हालात हो गए है रविवार को यंगून इलाके में प्रदर्शनकारियों के द्वारा एक चाइनीज फैक्टरी में आग लगा दी गई थी जिसके बाद मैंमार की सेना ने खुले आम गोलियां बरसाई इस गोलिकान में क्यावन प्रदर्शनकारियों की मौत हो गई दो बैंकों के नीजिकरन के प्रसाफ के खिलाफ सोमवर और मंगलवा को देश भर में बैंक कर्मी हर्टाल पर हैं दो दिन बैंक बंद रहने से बैंकिंग कामकाश प्रभावित रहेगा राजिस्तान के मुख्य मंत्री अशुक घैलोट सकार ने अखिकार आठ माईन बाद कबूल किया कि फिष्टे साल जुलाई में सचिन पाइलेट खेमे की बगावत के समय के इंड्रिय मंत्री और कॉंग्रेस विधायकों के फोन टेप किये गए थे सरकार ने विधान सबा में पूछे गए एक सवाल के चवाब में कहा कि सक्षम स्तर से मंजूरी लेने के बाद ही फोन टेप किये जाते हैं बिहार विधान सबा में बजट सत्रों के 16 वे दिन जम कर हंगामा हुआ एक बार फिर नेता प्रतिपक्ष तेजिस्वी यादव औरोप मुख्यमंत्री तारकिशो और प्रसाद सदन में आमने सामने आ गए दिल्ली केरल और कनाटक के करीब दस ठिकानों पर राष्ट्रे जाच इजिंसी की छापे मारी चल रही है आतंकी संगटन आईस आईस से जुड़े पांच लोगों को एनाईये ने ग्रफतार कर लिया है बिहार के किशुनगंज में आग की विक्राल लप्टोस ने जम कर तांडव मचाया किशुनगंज के एक मकान में लगी आग की वज़ह से चार बच्चों समेथ पांच लोगों की चल कर ददनाक मौत हो गई पाकिस्तान की मशूर लाहॉर युनिवरस्टी इन दिनों अपने एक आदेश के वज़ह से सुर्खियां बटोर रही है एक चात्रा ने साती चात्र को प्रपोस किया तो युनिवरस्टी ने दोनों चात्रों को निश्काशित कर दिया करन जोहर की फिल्म स्टूट आफ दा इयर से फिल्मों की दुनिया में कदम रखने वालिया भट आज अपना थाइस्वा जरम दिन बना रही है आल्या ने हर फिल्म में लीक से हट का करदा नबाया है और यही वज़ा है कि आज वो लोगों के बीच में लोगप्रिय है फिल्म बच्चन पांडे के शूटिंग के बाद अक्षे कुमार जल्द ही अपनी अगली फिल्म राम सेतु की तयारी में लग जाएंगे राम सेतु के मुहरत शॉट के लिए अक्षे 18 मार्च को डारेक्टर विशेक शर्मा और क्रियेटिव प्रडियूसर डॉक्टर चंद प्रकाश तुवेदी के साथ अयध्या रवाना होंगे फुक्रे 3 के तुई से पार्ट की शूटिंग शुरू हो गई है यानि कुछी महीनों बाद फुक्रे 3 भी आपको एंटेटेन करने के लिए हाजिर हो जाएगी फिल्म के कलाकारों ने शोशल मीडिया पर फिल्म के महरत पूजा की पोटो शेयर की बॉलिवोड एक्टरस गीता बसरा और क्रिकेटर हरबजन सिंग जलत ही दोबारा पेरेंस बनने वाले हैं इस बात की चानकारी गीता बसरा ने एक क्यूट सी तस्वीर के साथ शोशल मीडिया पर शेयर की बीमसी के द्वारा ट्विटर हैंडल से आज एक ट्वीट हुआ जिसमें बताया गया कि एक बॉलिवोड एक्टरस के खिलाब कोरोना के नियमों का उलंगन करने के मामले में एक फाया दर्च की गई है ट्वीट में बीमसी ने क्रिस का नाम का खुलासा नहीं किया बॉलिवोड सूत्रों के मताबे की एक फाया गौहर खान के खिलाब दर्च हुई है पांच मिनट पच्चस खबरों में बस इतना ही लेकिन देश दुनिया की तवाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहेगे नियूस वर्ल इंडिया